नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली से जम्मू जा रही राजधानी एक्सप्रेस में बम की सूचना के बाद हड़कंप मच गया। ट्रेन को दिल्ली से निकलते ही हरियाणा के सोनीपत के रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया। ट्रेन को पूरी तरह से खाली कराकर जीआरपी और आरपीएफ पुलिस के जवानों ने अपने घेरे में ले लिया। रात एक बजे तक गाड़ी यहीं खड़ी रही। डॉग स्क्वाड और बम निरोधक दस्ते को भी मौके पर बुलाया गया। इसके बाद ट्रेन की हर बोगी को खाली कर अच्छे से तलाशी ली गई। ट्रेन में बम की सूचना अफवाह निकली और इसके बाद रात डेढ़ बजे ट्रेन को जम्मू के लिए रवाना कर दिया गया। जानकारी के अनुसार दिल्ली में रात नौ बजे राजधानी एक्सप्रेस जम्मू तवी के लिए रवाना हुई। शुक्रवार रात को भी यह अपने तय समय पर रवाना हुई। अब यह ट्रेन सोनीपत भी नहीं पहुंची थी कि कंट्रोल रूम में सूचना मिल गई कि ट्रेन में बम रखा है। रेलवे अधिकारियों और पुलिस में इस सूचना के बाद हड़कंप मच गया। आनन फानन में ट्रेन को रात नौ बजकर पैंतीस मिनट पर सोनीपत रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया। हालांकि सोनीपत में राजधानी एक्सप्रेस का स्टॉपेज नहीं है। राजधानी एक्सप्रेस के आने से पहले ही सोनीपत रेलवे स्टेशन को पुलिस छावनी में बदल दिया गया। जीआरपी और आरपीएफ के जवान वहां रेलवे पटरी के दोनों तरफ मौजूद रहे। पुलिस की बड़ी हलचल देखकर स्टेशन पर मौजूद लोगों में भी हड़कंप मच गया। आरंभ में तो यही समझा गया कि रेलवे मजिस्ट्रेट की चेकिंग है। ट्रेन रुकने के बाद पता चला कि ट्रेन में बम की सूचना मिली है। इस बीच सोनीपत पुलिस के अधिकारी व जवान भी स्टेशन पर पहुंचे। हालांकि ट्रेन में सवार यात्रियों को काफी देर बाद ट्रेन से उतारा गया। सोनीपत में बम रोधक दस्ता नहीं होने के कारण रात को साढ़े ग्यारह बजे तक ट्रेन की तलाशी शुरू नहीं हो पाई। रोहतक से बम निरोधक दस्ते के पहुंचने के बाद रात को बारह बजे ट्रेन में जांच शुरू की गई। इस दौरान एक एक डिब्बे को खाली कराकर अच्छे से जांचा गया। यात्रियों को इससे परेशानी भी झेलनी पड़ी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।